नमस्कार, welcome to my Gh Care channel. अंडे खाने से आपको पता है कौन सी बीमारी दूर होती है? मैं आपको बताने वाला हूं। जी हां, तब तक जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं, सब्सक्राइब करते हैं, बेल आइकन का बटन दबाते हैं। जी हां बड़े फ्रेंड्स, अंडे का सेवन करने से हड्डियों को मजबूती मिलती है। अंडे में कैल्शियम, अंडे में विटामिन डी, अंडे में protein की मौजूदगी हड्डियों से जुड़ी हुई बीमारियों के जोखिम को कम करता है। अंडा खाने से आंखों को भी फायदा होता है। इसमें मौजूद पोषक तत्व मैकुलर डीजेनरेशन की समस्या को रोकने में मदद करता है ये। तो डियर फ्रेंड्स, रोज खाओ अंडे। रोज अंडा खाने से शरीर में क्या होता है इसको भी जानना पड़ेगा। माय डियर फ्रेंड्स, अंडे को protein का सबसे अच्छा सोर्स तो माना जाता है। अंडे को डाइट में शामिल कर आप कई स्वास्थ्य समस्याओं से बच सकते हो। असल में अंडे विटामिन बी से भरपूर होते हैं। इसके अलावा इसके अंदर vitamin B twelve, biotin, riboflavin, thiamine, selenium भी इसके अंदर मौजूद होता है। ये सभी विटामिन अच्छे बालों, त्वचा और नाखूनों के लिए तो जरूरी है। जी हां, अब जानो एक सवाल है, एक दिन में आप कितने अंडे खा सकते हो? माय डियर फ्रेंड्स, एक स्वस्थ व्यक्ति को एक दिन में दो से तीन अंडे का सेवन करना चाहिए, इससे ज्यादा नहीं, क्योंकि एक अंडे में लगभग सात ग्राम protein होता है। इसीलिए एक दिन में दो से तीन अंडे खाने से शरीर को तकरीबन चौदह से इक्कीस ग्राम, इक्कीस ग्राम protein मिल जाता है। समझ में आ गया? अब जानो अंडा कब खाना चाहिए माय डियर फ्रेंड्स और कब नहीं खाना चाहिए, इसको भी जानना पड़ेगा। व्यक्ति को अंडे का सेवन खाली पेट तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए, पहली बात यह जान लो आप। आपको बता दें कि खाली पेट अंडे का सेवन करने से आपके पाचन तंत्र से संबंधित समस्याएं बिगड़ सकती हैं, यानी कि आपका पाचन तंत्र बिगड़ सकता है। जी हां माय डियर फ्रेंड्स, आपको एग एलर्जी से ग्रस्त लोग भी इसका सेवन करने से आपको बचना चाहिए, जो है इस टाइप के। अंडे में protein चूंकि बहुत ज्यादा होता है, एक अंडे में कितनी protein होती है उसको जानना पड़ेगा। अंडा खाने से आपके शरीर को बहुत सारे फायदे होते हैं, यह आपको मजबूत बनाता है। अंडा खाने के बाद क्या नहीं करना चाहिए इसको भी जानना पड़ेगा। माय डियर फ्रेंड्स, अंडा और चीनी जो होता है इसे बचना है। अगर आप अंडे के साथ चीनी से बनी हुई फूड आइटम्स या मिठास वाली चीज को खाते हो, यह आपके शरीर के लिए काफी ज्यादा नुकसान कर सकता है। जब अंडा और मीठा चीज दोनों को साथ में खाया जाता है तो इससे एमिनो एसिड बनता है पेट के अंदर, जो शरीर के लिए टॉक्सिक बना देता है, यानी कि जहर, पॉइजन। इसके कारण खून जो है आपके जम भी सकते हैं, यानी कि क्लॉट भी हो सकते हैं। तो समझ में आ गया माय डियर फ्रेंड्स। एक बात और जानो, रात में उबला हुआ अंडा खाने से क्या होता है इसको भी जानना पड़ेगा। protein से भरपूर अंडा डाइजेस्ट भी आसानी से हो जाता है, ठीक है।
उसके बाद है, रात में अंडा खाने से बेहतर नींद लेने में काफी मदद मिलती है। जी हां, आइए जानते हैं कि अंडा खाने से शरीर में और कौन-कौन से फायदे मिलते हैं। सुबह खाली पेट अंडा खाने से क्या होता है, इसको भी जानना पड़ेगा। क्योंकि ये अंडा जो होता है एंटीऑक्सीडेंट होता है, आपकी आंखों को यूवी किरणों से यानी कि अल्ट्रा वायलेट रेज से जो नुकसान होता है उनसे बचाता है। अंडे में विटामिन और मिनरल्स होते हैं जो आपके दिमाग के लिए फायदेमंद होता है। सुबह खाली पेट अंडा खाना ब्रेन हेल्थ के लिए फायदेमंद होता है। सुबह नाश्ते में तकरीबन दो उबले अंडे खाना चाहिए, ठीक है, नाश्ते में, खाली पेट नहीं, नाश्ते में, ठीक है। अंडे के पीले भाग में क्या होता है इसको भी जानना पड़ेगा। जी हां, अंडे का पीला भाग बेहद हेल्दी होता है जिसमें कई तरह के महत्वपूर्ण पोषक तत्व मौजूद होते हैं। इसमें चोलिन नाम का कंपाउंड होता है जो ब्रेन फंक्शंस और लीवर के हेल्थ के लिए महत्वपूर्ण होता है। इसके साथ ही अंडे के पीले भाग में विटामिन डी भी पाया जाता है जो इम्यूनिटी और आपके हड्डियों को मजबूती देता है। जी हां, अंडे को पचाने में तकरीबन कितना समय लगता है, इसको भी, ये भी बात आपके दिमाग में हो सकता है। अंडे को पचने में माय डियर फ्रेंड्स तकरीबन 24 से बहत्तर घंटे का समय लगता है। एक सवाल है कि अंडा गर्म होता है कि ठंडा? चूंकि माय डियर फ्रेंड्स अंडे गर्मी पैदा करते हैं आपके शरीर में, इसलिए इन्हें बहुत अधिक खाने से आपको प्रॉब्लम भी हो सकती है और ज्यादा खाओगे तो आपका पेट भी खराब हो सकता है। अंडा खाने से बॉडी कैसे बनता है इसको बात इसको जानना चाहिए। वजन बढ़ाने के लिए अक्सर बॉडी बिल्डर्स जो होते हैं, जो जिम में वर्कआउट करते हैं, वो अंडा खाते हैं। वजन बढ़ाने के लिए अंडा काफी फायदेमंद होता है। अगर आप दुबले पतले और कमजोर हैं तो अपनी डाइट्स में अंडा को शामिल कर लें। वजन बढ़ाने के लिए अंडे का सफेद और पीला भाग दोनों हिस्सा खाना बहुत ही जरूरी होता है। क्योंकि कई लोग अंडे का पीला भाग खाना पसंद नहीं करते हैं, जबकि इससे भी सबसे ज्यादा अधिक कैलोरी आपको पीले भाग में होती है। वजन कम करने के लिए अंडा खाना चाहिए कि नहीं? बिल्कुल खाना चाहिए। अंडे को उबालकर खाएं, इसमें कैलोरी की मात्रा फ्राई किए अंडे से कम होती है, ठीक है। अब देखो, अंडे को हाफ फ्राई करके खाएं, इसमें काला नमक तो जरूर मिलाएं, इससे मोटापा कम होगा, ठीक है। ऑमलेट बनाकर खाएं, ऑमलेट में वेजिटेबल मिलाकर खाएं, उबले हुए अंडे खाएं। अंडे का कौन सा भाग नहीं खाना चाहिए इसको भी जानना पड़ेगा। शरीर के लिए दोनों भाग फायदेमंद होता है। यही वजह है कि लोग अंडे की जर्दी को खाने से परहेज करते हैं और सिर्फ सफेद वाले भाग को ही ज्यादा खाते हैं। अंडे का सफेद भाग जहां वजन कम करने की चाहत रखने वाले के लिए फायदे होता है, वहीं अंडे की जो पीली भाग है वो मोटा करने के लिए होता है। समझ में आ गया?
क्या अंडा खाने के बाद पानी पीना चाहिए? यह भी सवाल हो सकता है। उबले अंडे खाने के बाद पानी पीते हैं तो protein छोटे छोटे अणुओं में नहीं टूटता है। protein को पचने में चूंकि काफी समय लगता है, साथ ही साथ अंडे से जितना protein मिलना चाहिए शरीर को नहीं मिल पाता है। यही नहीं, उबले हुए अंडे खाने के बाद दूध भी नहीं पीना चाहिए। जी हाँ, अब देखो, किसी ने कहा अंडा खाने से गैस बनता है। बहुत अधिक अंडा खाने से आपको आपका जो डाइजेशन है वो बिगड़ सकता है और आपको ब्लोटिंग हो सकती है। इसके कारण आपको पेट में दर्द और गैस की प्रॉब्लम हो सकती है। सवाल यह भी है, क्या फैटी लिवर में अंडा खा सकते हैं? हमारे फ्रेंड्स, जिन लोगों को लीवर की समस्याएं होती हैं उनके लिए अंडे का सेवन करना बहुत लाभकारी माना जाता है। इसके अलावा जो लोग फैटी लिवर की समस्या से ग्रस्त हैं वह भी अंडे का सेवन कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे वह अंडे के सफेद भाग का ही सेवन करे, पीले वाला नहीं। तो मेरे दोस्त, वीडियो कैसा लगा आपको, जानकारी कैसा लगा, कम से कम साझा करें लोगों के साथ और दीजिए अगले वीडियोस का कीजिए इंतजार। जय हिंद, जय भारत।